Hello friends, let's discuss Article 2 of the Indian Constitution. तो मैं इसका वर्बेटिम रीड कर देता हूँ। Admission और establishment of new states, Parliament by law admit into union और establish new states on such terms and conditions as it thinks fit. तो ये आर्टिकल जैसे आप देख ही सकते हैं, ये नई स्टेट्स को कैसे बनान, कैसे एडमिट करें, कैसे एस्टेब्लिश करें, उसके बारे में है दोस्तों। नई स्टेट्स, स्टेट्स मतलब प्रोविंसेस है ना भारत में, स्टेट का मतलब कंट्री मत समझना, काफी बार वो भी कंफ्यूजन हो जाता है लोगों को। तो ये उनके बारे में है। ये कहता है कि पार्लियामेंट जो है, जो हमारी संसद है, वो कोई भी लॉ बना सकती है, मे बाय लॉ, ठीक है, वो कोई भी लॉ बना सकती है जिससे हम किसी स्टेट को बना सकते हैं, ठीक है। May by law admit into union और एस्टेब्लिश न्यू स्टेट्स। इसका एग्जांपल है बेस्ट सिक्किम। सिक्किम भारत का पार्ट नहीं था जब भारत आजाद हुआ, लेकिन वहां पे काफी कुछ चीजें हुई। सिक्किम मर्जर का आप लेक्चर मेरा देख लेना, मैं उसमें डिटेल्स में नहीं जाना चाहता। फाइनली लोगों ने ही रेफरेंडम से डिसाइड करा कि उन्हें भारत में मर्ज होना है, तो भारत में constitution अमेंडमेंट हुआ, आर्टिकल टू ए आया, राइट, और सिक्किम को भारत में मर्ज कर दिया, राइट। तो Admission और establishment ऑफ न्यू स्टेट्स, और इसमें सिर्फ पार्लियामेंट ही, पार्लियामेंट का सिर्फ वो चाहिए होता है, उससे सिर्फ लॉ पास करना होता है, ठीक है, सिंपल मेजोरिटी से लॉ पास करना होता है और न्यू स्टेट एडमिट की जा सकती है जैसे भी पार्लियामेंट चाहे। दोस्तों एक चीज का ध्यान रखना, काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं Article 2 और आर्टिकल 3 में। Article 2 का मतलब है नई स्टेट कहीं और से बनाना, ठीक है, मतलब जैसे पाकिस्तान को फॉर एग्जांपल अगर मर्ज करना हो कल और बोलें कि पाकिस्तान के 7 स्टेट्स या पाकिस्तान का एक स्टेट भारत में बनाना है, तो Article 2 यूज होगा, राइट। Article 3 जो होता है दोस्तों, वो भारत के अंदर से स्टेट क्रिएट करना है तो Article 3 यूज होता है। जैसे तेलंगाना जब बनाना आंध्र प्रदेश में से, तो Article 3 को यूज करके बना, जो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। आई होप Article 2 और 3 में फर्क आपको समझ में आ गया, और, और Article 2 तो आराम से आपको क्लियर हो ही गया होगा। थैंक यू। स्टिल कोई डाउट है कमेंट सेक्शन पे आप लिख सकते हो।